नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल रश्मि के अनुभव में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए कार्डिगन कोटी हाफ स्वेटर जैकेट का एक शानदार सा डिजाइन लेकर के आई हूँ। इसको आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में इस्तेमाल कर सकते हैं। सीधी तरफ से ये ऐसा दिखता है और उल्टी तरफ से ये ऐसा दिखाई देता है। इसको बनाने के लिए हमको एट के मल्टीपल में फंदे चाहिए होते हैं। आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे, आठ फंदे, और इस पर चार फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए होते हैं। दो फंदे डिजाइन को इक्वल करने के लिए और दो फंदे एक इधर से एक इधर से एज स्टिच के। चलिए सिखाती हूँ आपको डिजाइन कैसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने पहले से ही अट्ठाईस फंदे की छोटी सी पट्टी बुन के तैयार कर ली है ताकि आप लोगों का ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। इसमें मैंने चौबीस फंदे आठ के मल्टीपल में, एट के मल्टीपल में डाले हैं और चार फंदे एक्स्ट्रा डाले हैं। पहली बुनाई की पहली सिलाई हमारी सीधी तरफ से स्टार्ट होगी। ये जहाँ से ये लाइन आती है ये हमारी सीधी तरफ से है। देखिए स्टार्ट करते हैं। एक फंदा एज स्टिच, आप बुने या उतारें आपकी मर्जी, मैं उतार रही हूँ। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। अब एक दो, इन दो फंदों का हम आगे से एक करेंगे, आगे से इन दो का हम एक बनाएंगे, आगे की तरफ से दो का एक बना दिया हमने, दो का एक बनाएंगे, एक जाली डालेंगे इस तरीके से जाली बनाएंगे। इन दो फंदों का एक करेंगे, एक इसको सीधा करेंगे, एक और दो, इन दो का हम एक करेंगे पीछे की तरफ से, पीछे की तरफ से एक फंदा सीधा। देखिए फ्रेंड्स, इस एक एज स्टिच को छोड़ के हमको यहाँ से यहाँ तक एक डिजाइन कंप्लीट हो गया। हमने क्या करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमने क्या करना है, देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, दो का एक करना है आगे की तरफ से, एक जाली बनानी है, दो का एक करना पीछे की साइड से, एक फंदा सीधा। यही फंदे हम बार बार रिपीट करेंगे। हम फिर से रिपीट करेंगे। देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। अब एक दो, इन दो का हम एक करेंगे आगे की तरफ से। हम इस तरीके से फंदे को ढीला कर लेंगे। अब एक जाली बनाएंगे इस तरीके से, इन दो फंदों का हम एक करेंगे पीछे की साइड से। देखिए फ्रेंड्स, पीछे की साइड से हम दो का एक करेंगे, एक फंदा सीधा। यहाँ से यहाँ तक हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। हम फिर से रिपीट कर रहे हैं, देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, हमारे तीन डिजाइन बनेंगे, दो बन गए, तीसरा हम बना रहे हैं। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, इन दो का एक करेंगे आगे की तरफ से, एक जाली बनाएंगे, इन दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से, एक फंदा सीधा। पूरी डिजाइन कंप्लीट करने के बाद पूरी सिलाई इसी तरह आप कंप्लीट करते रहेंगे। लास्ट में आपको तीन फंदे मिलेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एज स्टिच को हम सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। हमारी फर्स्ट सिलाई कंप्लीट हो गई। छह सिलाइयों का ये डिजाइन है। सेकंड सिलाई ध्यान से देखिएगा, एज स्टिच को आप ऐसे ही उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक दो, जाली भी हम उल्टी बुनेंगे, तीन चार पाँच। यही फंदे हमने उल्टी दूसरी सिलाई में बार बार रिपीट करने हैं। हम फिर से रिपीट करें, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच। हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। हम तीसरा फिर रिपीट कर रहे हैं, देखिए धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच। हमारे तीन डिजाइन कंप्लीट हो गए। पूरी सिलाई कंप्लीट करने के बाद आपको तीन फंदे बचेंगे, धागा पीछे, तीन फं, दो फंदे उल्ट सीधे, एक दो, एज स्टिच को हम उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। हमारी बुनाई की दो सिलाई कंप्लीट हो गई। अब हमारी बुनाई की तीसरी सिलाई, एक फंदा एज स्टिच हम ऐसे ही उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों का हम आगे की तरफ से दो फंदों का एक करेंगे, आगे की तरफ से एक फंदा सीधा, इन दो फंदों का हम एक करेंगे पीछे की तरफ से, इस तरीके से पीछे की तरफ से दो का एक करेंगे। ये एज स्टिच को छोड़ के यही पांच फंदे हमको बार बार रिपीट करने हैं। हमने दो उल्टे करने हैं, दो का एक करना है आगे की तरफ से, एक फंदा सीधा, दो का एक पीछे की तरफ से। फिर रिपीट कर रहे हैं हम, देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, इन दो का एक करेंगे आगे की तरफ से, एक फंदा सीधा, दो का एक करेंगे इसका इसका पीछे की तरफ से। हमारे यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। हम फिर से लास्ट बार रिपीट कर रहे हैं, देखिए धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, एक दो, इन दो का एक करेंगे आगे की तरफ से, एक फंदा सीधा, इन दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से। लास्ट में पूरी से सिलाई कंप्लीट करने के बाद आपको तीन फंदे बचेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, एज स्टिच को हम सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हमारी बुनाई की चौथी सिलाई, एज स्टिच को हम ऐसे ही उतार लेंगे, आपकी मर्जी, आप बुन भी सकते हैं। धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। ये एज स्टिच को छोड़ के एक दो तीन चार पाँच, यही पांच फंदे हमको बार बार रिपीट करने हैं। देखिए हम फिर से रिपीट करें, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। हमारे दो डिजाइन यहाँ तक कंप्लीट हो गए। हम तीसरी बार फिर से रिपीट कर रहे हैं, देखिए धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। लास्ट में पूरी सिलाई करने के बाद आपको तीन फंदे मिलेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एज स्टिच को हम उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। इस तरीके से हमारी बुनाई की चौथी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब फ्रेंड्स हमारी बुनाई की पांचवी सिलाई है, आप ध्यान से देखिएगा। एक फंदा हम एज स्टिच का उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे। ये हमारे जो तीन फंदे हैं फ्रेंड्स, इसमें एक फंदा हम सीधा बुनेंगे।
अब इस फंदे में जहाँ पे ये जाली है हमारी, फ्रेंड्स देखिए जहाँ पे ये हमारी जाली बनी हुई है, ये जाली दिख रही है, इस जाली के ठीक बदल बगल से हम यहाँ पर से एक फंदा इस वाले, इस फंदे के नीचे से उठाएँगे। यहाँ से हम एक फंदा निकालेंगे। आप ऐसे भी निका बना सकते हो, जैसे इसमें ये डालेंगे, फिर हम ऐसे करके फंदा निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड, हमने दो उल्टे के लिए एक सीधा, एक फंदा हम यहाँ पर से लेंगे लूप बना के, ये हमने एक फंदा ले लिया है। अब ये जो हमारा जाली वाला फंदा है ये ऊपर आ रहा है, इसको हम खोल देंगे, एक और दो, दो बार इसको खोल देंगे। अब ये जो फंदा है इससे हम इन दो फंदों से हम यहाँ पर से जो दो धागे आ रहे हैं, इन दो धागे से हम इसको ऐसे करके ऊपर ले लेंगे। देखिए अब इसमें डाल देंगे और इन दोनों फंदों को हम बुन लेंगे सीधा, एक दो। अब इसके इस ये जो फंदा है इसके भी लास्ट से हम यहाँ से एक फंदा लेंगे इस तरीके से, और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। यही फंदे हमने देखिए एक हमारा एज स्टिच है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हमारे फिर से आठ फंदे बन गए हैं, यानी कि हमने तीन फंदों के छह फंदे बनाने हैं। हम फिर से रिपीट करें, देखिए ध्यान से देखिएगा, धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। अब ये जो इस सीधे फंदे के नीचे से, इसी वाली फली से हमको ये जाली के पास से एक फंदा ले लेना है, लूप की तरह हमने एक फंदा बना लिया। अब ये जो दो जाली वाला फंदा है इसको हम खोल देंगे, एक दो, और ये दो फंदे ये है हमारे, ये तीन चार, इन दोनों के ये दो धागे नीचे के अंदर से हम ये ऊपर के दो धागे इस तरीके से ले लेंगे, इनको इस सिलाई में डाल देंगे और एक एक करके दोनों को बुन लेंगे। पहले इस फंदे को बुनेंगे एक, फिर इसको बुनेंगे दो। अब इस फंदे के नीचे से भी हम एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे इस तरीके से, और एक फंदा सीधा। हमारे दो डिजाइन कंप्लीट हो गए। हम तीसरी डिजाइन फिर से रिपीट करें, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा हम इसके नीचे से लेंगे इस तरीके से हमने नीचे से फंदा ले लिया। उसके बाद जाली वाले फंदे को हम पूरा खोल देंगे। एक, ये चार है, दो, तीन, चार, ये देखिए चार धागे हैं। इन दो धागों से के अंदर से हम ऊपर के दो धागे ऐसे निकाल देंगे। इसको इसमें डालेंगे। पहले हम एक फंदा बुनेंगे, एक, फिर हम दूसरा बुनेंगे, दो। अब इस फंदे के भी नीचे से हम यहाँ से एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे। इस तरीके से हमने एक्स्ट्रा फंदा ले लिया, एक फंदा सीधा। इस तरीके से हमारे तीन डिजाइन कंप्लीट हो गए हैं। लास्ट में आपके पास पूरी सिलाई करने का तीन फंदे बचेंगे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, एक, दो। एज स्टिच को हम धागा पीछे करके सीधा बुन के कंप्लीट करेंगे। हमारी बुनाई की पांचवी सिलाई कंप्लीट हो गई। देखिए डिजाइन हमारा दिखाई देने लग गया। अब बुनाई की हमारी छठी सिलाई है। एज स्टिच हम उल्टी बुनेंगे, उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। एज स्टिच को छोड़ के हमको यही आठ फंदे रिपीट करने, दो फंदे सीधे, छह फंदे उल्टे। हमारा एक डिजाइन कंप्लीट हो गया। हम फिर से रिपीट करें, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ करेंगे, छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः फंदे उल्टे। हमारे यहाँ से यहाँ तक दो डिजाइन कंप्लीट हो गए हैं। हम लास्ट बार दिखा बता रहे हैं, दो फंदे हम फिर से रिपीट कर रहे हैं सीधे, एक, दो, धागा अपनी तरफ, छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, धागा पीछे करेंगे, दो फंदे, लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे। एज स्टिच को हम उल्टा बुन के कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स छः फंदों का, छः सिलाइयों का ही ये डिजाइन है और छः सिलाइयों में आपको इतना सा डिजाइन बन के तैयार मिलेगा। इसी डिज़ाइन को, इन्हीं छः फंदों को आप बार बार रिपीट करेंगे तो आपको इस तरीके का डिज़ाइन बन करके आपके सामने आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर मेरा बताने का तरीका आपको समझ में आ रहा है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर कीजिए। मिलती हूँ आपको फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, okay, bye bye.